दोस्तों दोखों हमारे बास में आ गया ये M की शेप वाला बड़ा सा बॉक्स स्ट्रेट फ्रॉम सामसंग और यहां पे लिखा है अफकॉर्स अन्बॉक्स दे मॉन्स्टर ब्कॉज M स्टांड्स फॉर मॉन्स्टर अन्बॉक्स को अन्बॉक्स और पता लगाते हैं कि अंदर ये जो फोन्स हैं ये क्या स्पेशल लेके आते हैं बिकॉज हमारे बास में एक नहीं बल्कि दो-दो फोन से यहां पे इसी बॉक्स में लेट सी कैसा है सामसंग का नया-नया M15 और M55 नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप देख रहे हैं टेक्निकल घुरू जी चलिए शुरू करते हैं तो शुरू आद हम करते हैं से बॉले बॉक्स के साथ में और सामसंग की MZ आपको बताया वही है बहुत ज्यादा स्पेशल रही है राइट फॉम दे लाउंच और अभी हम आगे बढ़ते बढ़ते आ गई हैं बहुत दूर क्योंकि यहाँ पे सामसंग खेर पहले हमको बताया है कि फोन्स के अंदर क्या खुछ इंटरस्टिंग होने वाला है और अभी हम बात करें है M15 के साथ M55 की भी लेट्स अन्बॉक्स दिम तो गाइस, the monsters have been unleashed हमारे पास में आ गए है यह दोनों नए नए phones Samsung Galaxy M15 5G और यहाँ पे है Samsung Galaxy M55 5G और क्योंकि हम बात कर रहे है M series की तो of course मैं भूलना चाहिए कि it must be a monster अब यहाँ दोस्तों मैं शुरुआत करता हूँ पहले इसके बारे में बात करते हैं इस दे लेटेस्ट प्रिटी न्यू Samsung Galaxy M55 5G और सबसे पहली चीज़ जो आपको बोलना चाहूंको ने इस फोन के बारे में वह है कि यार ये बड़ा हलका feel होता है और काफी ज्यादा slim भी feel होता है मतलब this is just 7.8 mm और जो weight है वो है 180 grams का मतलब this is actually मेरे को ना real पर लगने रहा था कि यार ये dummy तो नहीं है but this is a fully working phone बट 180 gram का बजन लेके आता है इस size मेना feels incredible और यहां पर हम बात करने वाले हैं चलो सबसे पहले design और complete इसी look के बारे में ही तो आपको of course Samsung की नई वाली style का पूरा design language हमको इस phone में मिल रही है this comes in two color options जहां पर एक है denim black यह जो आप देख रहे हो यह है दोस्तो light green color option और अगर हम बात करते है buttons and ports के point of view से तो यहां पर आपको right side में phone के मिलता है power lock on lock button जिसके ठीक उपर volume rocker है उपर secondary microphone मिल रहा है side में हमको left side में मिलती है एक sim tray phone में अगर देखते है नीचे तो हमारे पास में है primary microphone, USB-C port, speaker grill, well phone of course supports stereo speakers और पीछे फिर अगेन यह काफिर interesting से मतलब texture साथ में आता है काफिर आपको matte finish मिल रही है यह बहुत ही amazing samsung का super amoled plus screen दोस्तों यह है 6.7 इस के size के साथ में और हमको 120 hertz तक की differentiate की उपर यह चलता हुआ मिलता है and I mean samsung का screen है तो आपको पता है कि कितना अच्छा आपका experience होने वाला है जहां पे अभी इसमें vision booster भी आ गया है और high brightness mode में thousand nits की peak brightness है तो basically speaking content consumption के point of view से screen is really amazing और फिर in display fingerprint scanner of course मिल जाता है feel is really light and really sleek लेकिन at the same time भाया अंदर performance to the max है because samsung m series मेंना हमने देखा in the past as well across iterations कि time to time हमको कुछ कुछ नए या segment first feature samsung ने दिये है तो यहां पर दूस्तों अगर हम बात करते हैं इसकी अंदर जो power है वो आती है qualcomm snapdragon 7 gen 1 पे मिलने वाली हमको which is really smooth and fluid पतलब अगर आप phone को use कर रहे हैं games लोगरे भी खेल रहे हैं no all together you know general operations तो the experience is really fast and smooth in this samsung galaxy m 55 5G और first time ever ऐसा हुए in galaxy m series की हमको phone में 12 GB की RAM मिल रही है जी ना दोस्तों यहां पर यह phone दो अलग-अलग options के साथ में आता है 8 GB RAM या फिर 12 GB RAM और storage हमारे पास में है 128 या फिर 256 GB configurations के साथ में तो आपको पता है कि मतलब जो performance है with 12 GB RAM और Snapdragon 7 Gen 1 वो बहुत अच्छी होने वाली है और at the same time first time हुआ ऐसा कि galaxy m series में हमको मिल रही है 45 watts की super fast charging और जो battery है वो है 5000 image की तो all together combined अगर हम बात करते हैं performance की तो as samsung बोल रहा है यहां पर unbox the monster तो we have a monster right here और फिर दोस्तों यहां पर जो monster वाला पूरा flavor है वो camera में भी continue हो रहा है because हमारे बास में पीछे जो यह triple cam setup है यह आता है 50 megapixels के primary camera के साथ में जो आपको ठीक यहां पर बीच में दिखाई दे रहा है और this comes with OIS of course और in fact काफी interesting camera features भी हैं आपको बताऊंगा आगे फिर हमारे पास में है 8 megapixels का ultra wide camera और 2 megapixels का macro camera for selfie lovers यहां पर इस phone में 50 megapixels का selfie camera भी है तो I mean hardware point of view दोस्तों things are really amazing but the same time software point of view से Samsung ने हमको बहुत interesting features दी हैं जो काफी यह दो flagship phones में आते हैं things like dual recording जहां पर आप एक साथ front और rear camera से videos बना सकते हैं यह अगर हम बात करते हैं object eraser की या image clipper की आपको वो सभी options इस phone में मिल जाते हैं और अगर हम बात करेंगे photo samples की तो यह कुछ photos हैं जो हमने इसी phone के front और rear camera को use करते हैं जहां पर you can clearly see that how is the camera performance of this Samsung Galaxy M51 5G I mean rear camera हो या selfie camera हो सारे examples आपके सामने हैं जो भी हमने shots लियें फिलाल इस phone के साथ में अब यहां पर screen again आपको बता चुका हूँ thumbs up camera thumbs up performance thumbs up but the best part is the complete galaxy experience जो इस phone को और ज्यादा special बना देता है उसका reason यह है कि फिलाल अगर बात करोगे software की तो जो phone है यह run करता है One UI version 6.1 पे which is based on Android 14 but आपको पता है now it's pretty common with Samsung जो हम used to हो गए है कि हमको मिलने वाले हैं 4 generations तक OS updates और 5 साल तक security updates इस phone के साथ में यानि कि आप लंबे time तक phone को use कर पाएंगे और आपको काफ़ interesting features भी मिलने वाले हैं example features like Samsung wallet जहां पर अपने आप सारे डॉक्यमेंट्स कार्ड और से कुछ स्टोर कर सकते हो और आपको इसके अंदर option मिल जाता है tap and pay का इसके अलावा we have options like quick share easy sharing के लिए जहां पर आप फाइल्स भीशते हो साथ में हमारे पास में एक option जो इंडियन क्रिशन के लिए पहुत ज्यादा relevant है वो मिल जाता है इसमें which is voice focus की भीड़बावाले लाके के अंदर भी आपकी आवाज की clarity बनी रहेगी फिर दोस्तों हमारे पास में इसमें पूरा Knox का जो system है it is completely baked in with the Knox security जहां पर हमारे पास में secure folder है Knox vault और फिर दोस्तों हमारे पास में जो overall experience है ना 1UI का it really seals the deal for this Samsung Galaxy M55 5G मतलब काफी time बाद आया है काफी अच्छे से आया है और जो सारे features पैक कियें Samsung में इस phone में I must say phone काफी interesting feel होता है altogether from hardware and software point of view अब यहां पर अगर हम बात करते हैं इसकी which is this next monster this is Samsung Galaxy M15 5G यहां पर जो पीछे का pattern है जो डिजाइन दुस्तों कफे interesting सा लग रहा है लेकिन अगेन यह चीज़ बड़ी common है which is the Galaxy design language all across the Samsung lineup now यहां पर अगर हम बात करते हैं features की तो display point of view से हमारे पास में है एक 6.5 inches का full HD plus 90 Hz पे चलने वाला Super AMOLED screen अंदर दुस्तों है पर जो performance है वो हमको बिल जाती है Meditech के Dimensity 6100 के साथ में आने वाली यहां पर इसमें दो अलग अलग RAM variants है जो की है 4GB या फिर 6GB के और जो storage है इस M15 5G में वह उने वाली है 128GB की which is again adequately powerful 6000 image की बैटरी है इसमें और 2MP का macro camera so basically you can see the results for yourself आपको पूरा कैसा experience मिलने वाला है इस M15 5G का लेकिन मज़े की बात see this is the big brother this is the little one लेकिन यहां पर भी जामसंग ने आपको promise कर दिया है 4 साल तक OS updates और 5 साल तक security updates का with this M15 5G as well अब यहां पर दोस्तों finally हम बात करते हैं सबसे important जीज़ के बारे में इन दोनों phones के बारे में which is the price यहां पर जो base variant है वो आता है 8GB RAM 128GB storage के साथ पर इसकी price है 26,999 उसके बाद में है 8GB RAM 256GB storage variant जिसकी price है 29999 और finally है 1256GB वाला variant जहां में price है 32999 बट हमको दोस्ते हमें मिल रहे हैं कुछ offers तो जो price है offers के बाद में वो start होती है अगर हम बात करते हैं M15 की तो यहां पर जो इसका base variant है 4GB RAM 128GB storage के साथ में उसकी price है 12999 और 6GB RAM विरेंट आता है 14499 की price के साथ में लेकिन जो offers के बाद में price है वो है 11999 रुपीस से starting So guys there you have it all new Samsung Galaxy M15 5G and this my personal pick Samsung Galaxy M55 5G दोनों phones आ चुके हैं और It's good to see yaar कि Samsung is really putting in nice features all across the universe especially our software है न I mean it elevates the entire experience आपको मज़ा आता है phone को यूज करके तो यह है ने ने phones आपको कैसे लगे नीचे comment करते है वोड़ी को like करते है मुझे ज़रू बताना And tell me आपका क्या कहना है इसी Samsung की monster वाली Galaxy M series के बारे में दोस्तों फिलावड़ी में इतना ही देखने लब बताने बाद आप से मिलता हूं next वीडियो में जैह हिंद वन्दे मात्रम